साथियों, सामान्य तोर पे ये कहा जाता है कि युवाओं के लिए 16, 17, 18 साल की उम्र, जब वो 10, 12 में होते हैं, बहुत महत्वपुण होती है। 16, 17, 18 की ये उम्र, किसी युवाओं लोकतंत्र के लिए भी उतनी ही महत्वपुण है। आप देखिए, अभी 2019 के चुनाव के साथ ही हमने 16 वी लोकसभा का कारकाल पूरा किया है। ये समय देश की प्रगति के लिए, देश के विकास के लिए बहुत ही अइतिहासिक रहा है। 2019 के बाद से सत्तरवी लोकसभा का कारकाल शुरू हुआ है। इस दोरान भी देश ने जैसे निर्णे लिये हैं, जो कदम उठाए हैं, उनसे ये लोकसभा अभी ही इतियास में दर्ज हो गई है। अब इसके बाद अठारवी लोकसभा होगी, मुझे विश्वास है, अगली लोकसभा भी देश को नए दसक में आगे ले जाने के लिए बहुत महत्वपुन भूमी का निभ्याएगी। और इसलिए मैं ये सोला, सत्रा, अठारगा का महत्वप आपके सामने विशेश रुप से प्रस्तूत किया है। देश के सामने कितना कुछ है जो हमें इस दोरान हासिल करना है। चाहे आत्म निर भर भारत अभ्यान हो, अर्थ व्यवस्ता से जुड़े लक्ष हो या ऐसे ही कितने और संकल्प इस सब हमें इसी दोरान ही सिद्ध कर रहे हैं। और इसलिए सोलवी, सत्रवी, अठारवी लोगसभा का ये कालखन हमारी युवा देश के लिए बहुत एहम है। देश के लिए इस इतने महत्वपून समय का हम सब को हिस्सा बनने का सवभाग्य प्राप्त हुआ है। और इसलिए हम सब की जिम्मेदारी है कि जब इतिहास में लोगसभा के अलग-अलग कारकालों का अध्यन किया जाएं। तो ये कारकाल देश की प्रगति के स्वर्णिम अध्याय के तौड़ पर याद किया जाएं।